भी दोस्तों को मैं दामोदर रावन उसकार करता हूं परणाम करता हूं अभी 9 बजे से हमारी प्रधान मंत्री मानने श्री नरेंद्र मोदी जी जन्ता के नाम संदेश देंगे इस पुरोना महमारी और लोकडाउन के बारे में आप दोग सभी मेरूबरू कराता हूँ, आजिए दिखिया, जनता जनादन में, मिलकर इस्थिती को जै मादा दी, हर हर मादे, भारत मादा की ज़िए। लड़ाई लड़ने वाले हर किसी का धन्यवास किया, वो भी आज सभी देशों के लिए एक मिसाल बन गया, आज कई देश इसको दोहरा रहे हैं, जनता कर्फ्यू हो, गंटी बजाने, ठाली बजाने का कार्कम हो, इनों, नेटवर्क का कुछ प्रोब्लम आ रहा हैं, हुने इस चुनवती पुन समय में देश को इसकी सामुहीक शक्ती का एसास कराया, यह भाव प्रगठ हुआ कि देश एक होकर कोरोना के खिलाप लडाई लड़ सकता है, अब लॉकडाउन के समय में देश की आप सभी के यह सामुहीकता चरितार्थ होती नजर आ रही है, साथ्यों, आज जब देश के करोडों लोग घरों में हैं, तब किसी को भी लड़ सकता है कि वो अकेला क्या करेगा, कुछ लोग यह भी सोच रहे होंगे, कि इतनी बड़ी लड़ाई को वो अकेले कैसे लड़ पाएंगे, कि यह प्रश्णा भी मन में आते होंगे, कि कितने दिन ऐसे और काटने पड़ेंगे, साथ्यों, यह लोग डाउन का समय जरूर है, हम अपने अपने घरों में जरूर है, लेकिन हम में से कोई अकेला नहीं है, एक सो तीस करोड देश्वास्यों की सामुहिक शक्ति हर व्यक्ति के साथ है, हर व्यक्ति का संबल है, समय समय पर, देश्वास्यों की इस सामुहिक शक्ति की व्राड़ता, इसकी भव्यता और इसकी दिव्यता की अनुभूति करना आवश्यक है, साथियों, हमारे यहां माना जाता है कि जनता जनार्दन इस्वर का ही रूप होती है, इसलिए जब देश इतनी बड़ी लड़ाई लड़ रहा हो, तो ऐसी लड़ाई में बार बार जनता रूपी महा शक्ति का, विराद स्वरूप का साक्षाथ करते रहना चाहिए, यह साक्षाथ का हमें मनोबल देता है, लक्ष देता है और उसकी प्राप्ती के लिए पुर्जा भी देता है, हमारा मार्ग और अधिक वश्ठकलता है, साथियों, कोरोणा महामरी से फैले, अंदकार के बीच हमें निरंतर प्रकाश की और जाना है, जो इस कोरोना संकट से सबसे ज़्यादा प्रभावित है, हमारे गरीब भाई बेहन, उन्हें कोरोना संकट से पैदा हुई निरासा से आशा की तरफ ले जाना है, इस कोरोना संकट से जो अंदकार और अनिश्चित्ता पैदा हुई है, उसे समाप्त करके हमें उजाले और निश्चित्ता की तरफ बढ़ना है, इस अंदकार में कोरोना संकट को पराजित करने के लिए, हमें प्रकास के तेज को चारों दिशाओं में फैलाना है, और इसलिए इस संडे, पांच एप्रिल को हम सब को मिलकर कोरोना के संकट के अंदकार को चुनोती देनी है, उसे प्रकास की ताकत का परीचे कराना है, इस पांच एप्रिल को हमें एक सो तीस करोड देश्वासियों की महा शक्ति का जागरन करना है, एक सो तीस करोड देश्वासियों के महा संकल्प को नई उचाईयों पर ले जाना है, पांच एप्रिल रभिवार को रात नव बजे मैं आप सबके नव मिनिट चाहता हूं, जान से सुनेगा, पांच एप्रिल को रभिवार को रात नव बजे गर की सभी लाइटे बंद करके घर के दरवाजे पर या बालकनी खड़े रहकर नव मिनिट के लिए मुम्बती दिया, तौर्च या मोबाइल की फ्लेश लाइट जलाएट, मैं फिर कहूंगा मुम्बती दिया, तौर्च या मोबाइल की फ्लेश लाइट पांच एप्रिल को रात को नव बजे नव मिनिट चक जरूर जलाएट और उस समय यदि घर की सभी लाइटे बंद करेंगे, चारों तरब जब हर व्यक्ति एक एक दिया जलाएगा, तब प्रकास की उस महाशक्ति का एसास होगा, जिसमें एक ही मकसद से हम सब लड़ रहे हैं, यह उजागर होगा, उस प्रकास में, उस रोशनी में, उस उजाले में, हम अपने मन में यह संकल्प करें, कि हम अकेले नहीं है, हम अकेले नहीं है, कोई भी अकेला नहीं है, एक सो तीस करोड देश्वासी, एकी संकल्प के साथ, कृत संकल्प है, साथियों, मेरी एक और प्रांतना है, इस आयोजन के समय, किसी को भी, कहीं पर भी, इखठा नहीं होना है, रास्तों में, गलियों में, या महलों में, नहीं जाना है, अपने घर के दरवाजे, बालकरी से ही, इसे करना है, सोशल डिस्टंसिंग, सोशल डिस्टंसिंग की लक्ष्वन देखा को, कभी भी लांगना नहीं है, सोशल डिस्टंसिंग को, किसी भी हालत में, तोड़ना नहीं है, कोरोना की चैन तोड़ने का, यही रामबाण इलाज है, इसलिए, पांच एप्रिल रभी बार को, रात नव बजे, कुछ पल अकेले बैठकर, माभारते का स्मर्ण कीजिए, एक सो तीस करोर देश्वाचों के चहरों की कल्पना कीजिए, एक सो तीस करोर देश्वाचों की सामुविक्ता इस महासक्ति का एसास कीजिए, यह हमें संकट की इस घड़ी से लड़ने की ताकर देगा, और जीतने का आत्म विश्वाच भी, हमारी यहां कहा गया है, उत्साहो बलवान आरिया, न अस्ति उत्साह परंबला, स उत्साहस्य लोकेशू, न किंचिक अपी दुल्लभाम, यानि हमारे उत्साह, हमारी स्पिरीट से बढ़कर के दुनिया में कोई फोर्ष नहीं होता, दुनिया में ऐसा कुछ भी नहीं है, जो हम इस ताकत से हासिद न कर पाएं, आईए, साथ हाकत, साथ में करोना को हराएं, भारत को विजयी बनाएं, बहुत बहुत धन्यवाद, कर दो दो हमारे जो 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 हमारे झाल झाल